हेलो गाइस, चलिए आज मैं यहाँ पर चेक करने वाली हूँ अगर आप दोनों की कनेक्शन में, अगर आप दोनों की इस कनेक्शन के बीच में थर्ड पार्टी सिचुएशन है, थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट है, कोई भी सिचुएशन क्यों ना हो, तो मैं यहाँ पर वही चेक करने वाली हूँ कि थर्ड पार्टी Kabtak Khatam Hogi, Kabtak Khatam Hogi आप दोनों के लाइफ में से थर्ड पार्टी सिचुएशन, Kabtak Khatam Hogi Third Party सिचुएशन आप लोगों की लाइफ में से। ओके, तो यहाँ पर बहुत सारे सिचुएशन तो डेफिनेटली है आप लोगों के लाइफ में और डिवाइन टाइमिंग भी है। ओके, तो थर्ड पार्टी यहाँ पर तो डिवाइन टाइमिंग पर ही ख़त्म होगी। यहाँ पर हो सकता है थर्ड पार्टी को लेकर आप लोग बहुत ज़्यादा वरीड हो, थर्ड पार्टी में आप लोगों की एनर्जी स्टक है। ओके, और आप हमेशा यही सोचते हो कि थर्ड पार्टी कब खत्म होगी, कब आप लोगों की लाइफ में ये चेंजेस आएगी, ट्रांसफॉर्मेशन आएगी। आपको ऐसा लग रहा है कि थर्ड पार्टी की वजह से आप लोगों की Reunion पॉसिबल नहीं हो रहा है, थर्ड पार्टी की वजह से आप लोग आगे नहीं बढ़ पा रहे हो, आपके पार्टनर आपकी लाइफ में नहीं आ रहे हैं या आप लोग रियूनाइट नहीं हो पा रहे हो, जो कि ट्रूथ नहीं है। थर्ड पार्टी हमारी लाइफ में इसीलिए आते हैं ताकि हम अपने सोल पर्पस पर आगे बढ़े, ताकि हम अपनी Soul journey में आगे बढ़े। आपके लाइफ में अगर कन्फ्लिक्ट ही नहीं होंगे तो क्या आप अब कभी भी अपने सोल पर्पस पर आगे बढ़ोगे? आप तो खुशी से रहोगे, मज़े से रहोगे। तो यहाँ पर इसीलिए थर्ड पार्टी सिचुएशन है। चाहे कोई भी सिचुएशन क्यों ना हो, आपको ये एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि थर्ड पार्टी आपकी सोल अवेकनिंग के लिए है। ओके, तो जब तक आप खुद पर वर्क नहीं करेंगे, जब तक आप खुद की लाइफ में चेंजेस नहीं लेकर आएंगे, आप चिंता करना बंद नहीं कर देंगे, डिवाइन पर सब कुछ सरेंडर नहीं कर देंगे, आप जब, जब तक, अ, यहाँ पर, अ, टेंशन लेंगे या फिर कोशिश करेंगे कंट्रोल करने की सिचुएशन को, तब तक यहाँ पर थर्ड पार्टी सिचुएशन एंड नहीं होगी। ओके, डिवाइन वहाँ पर वर्क करते हैं, डिवाइन मिरेकल्स उस जगह पर दिखाते हैं जिस जगह पर आप लोग खुद अपना कंट्रोल डिवाइन पर सरेंडर कर दो, आप लोग खुद अपना कंट्रोल करना बंद कर दो और डिवाइन को वर्क करने दो, तभी जाकर मिरेकल्स होते हैं। तो अगर आप चाहते हो कि थर्ड पार्टी खत्म हो तो आप डिवाइन पर सब कुछ सरेंडर कर दो, क्योंकि डिवाइन टाइमिंग यहाँ पर मेजर रोल प्ले कर रही है। ओके, और बहुत दिन से आप लोग थर्ड पार्टी सिचुएशन में स्टक हो और ये आपके सोल पर्पस के लिए है, सोल अवेकनिंग के लिए है। आप अपने लाइफ में हार्ड वर्क कर दो। देखिए कितने अच्छे यहाँ पर मैसेज है, एट ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है। आप अपने लाइफ को बिल्ड करना स्टार्ट कर दो, आप अपनी लाइफ में पूरी तरीके से फोकस अपने ऊपर डाइवर्ट कर लो, जो भी थर्ड पार्टी सिचुएशन है वो ऑटोमेटिकली रिमूव हो जाएगी। देखिए एट ऑफ कप्स की एनर्जी, ये पर्सन भाग रहा है, automatically third party situation release हो जाएगी। ओके, सबसे पहले तो आप अपने इमोशंस को कंट्रोल करो, दूसरों को ब्लेम देना बंद करो, दूसरों, दूसरे की वजह से आपकी लव लाइफ में, अ, सक्सेस नहीं आ रही है ये सोचना ही बंद कर दो। यहाँ पर अगर किसी के लिए थर्ड, आपकी लव लाइफ में पॉजिटिव चेंजेस नहीं आ रहे हैं, सक्सेस नहीं मिल रही है, तो वो सिर्फ और सिर्फ आप हो। ओके, तो ये समझो और खुद पर वर्क करना स्टार्ट करो। ओके, इस टेंशन से, इस एनर्जी से बाहर आओ, ओवर थिंकिंग से बाहर आओ, थर्ड पार्टी को लेकर सोचना ही बंद कर दो और अपने ऊपर फोकस डाइवर्ट कर लो। डिवाइन टाइमिंग भी आ जाएगी और आपकी विश भी फुलफिल हो जाएगी।